Hello everyone, welcome to Chartered Education. इस video में बात करने वाले हम respectable CA Praveen Sharma sir के हैक के बारे में, जो कि आपका क्लियर करवा सकते हैं नवंबर 23 का सीए का एग्जाम। सो video को एंड तक देखिएगा। सो रिसेंटली में ऑब्वियसली सर ने इस हैक के बारे में बात करी है। मैं पहले एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि आपको ये हैक फॉलो नहीं करना है। इसके बारे में बात करें कि ये हैक क्या है, तो सीए इंटरमीडिएट ग्रुप टू में आपको पता है कि आपके फोर पेपर्स होते हैं, जिसमें से आपको हर पेपर में अपेयर करना है, लेकिन आपके ऑडिट एंड एफएम इको में जो है सिक्सटी प्लस मार्क्स आने चाहिए। बेसिकली वो आपको पेपर एग्जाम करवाने, एडवांस अकाउंट और ई एस एम के पेपर में अपेयर करके आप फेल, चाहे आपके पासिंग नंबर भी आ जाए, पर आपके audit and F and eco में जो है सिक्सटी प्लस मार्क्स होने चाहिए, जिससे वो आपके पेपर एग्जाम्प्ट हो जाए। क्योंकि आपको भी पता है कि अभी न्यू सिलेबस भी आया है, उसमें भी पेपर्स रिड्यूस हो चुके हैं थ्री में, तो उसके अकॉर्डिंगली फ्रेम करते हुए सर ने ये हैक प्रोवाइड करवाया कि इंस्टीट्यूट की जो एग्जाम्पशन की लिस्ट आएगी उसमें भी कुछ स्लाइटली ऐसे चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। होप करते हैं कि इंस्टीट्यूट की जो एग्जाम्पशन की लिस्ट है उसमें ये स्टूडेंट को बेनिफिट मिल जाए। एज ऑफ now exemption की लिस्ट नहीं आई है, जैसा कि मैंने आपको पास में अपडेट करा था, उसको आने में समय लग सकता है, वो फर्स्ट जुलाई को ना आके बाद में आपकी रिलीज़ होगी। होप करता हूँ कि ये जो टाइप का एग्जाम्पशन है ये स्टूडेंट को प्रोवाइड करवाया जाए, जिससे वो एक तरीके से ऑटोमेटिक जो है क्वालिफाई कर जाए, सब्जेक्ट टू द कंडीशन कि उनके ऑडिट एंड एफ एम इको में एग्जाम्पशन हो। और फिर बात करें कि आपको ये क्यों नहीं फॉलो करना चाहिए, तो आपको भी पता है कि जब भी आप एग्जाम्पशन में अपेयर करते हैं तो आपके कंट्रोल में नहीं कि आपके कितने मार्क्स आ सकते हैं। स्टूडेंट 90, 95 या 100 मार्क्स भी अटैम्प्ट करते हैं तो उनके 45-50 मार्क्स भी आते हैं। सो 60 मार्क्स लाना ऑडिट में तो क्वाइट डिफिकल्ट हो जाता है। एफ एम इको में पॉसिबल है, लेकिन वही सब्जेक्ट टू द कंडीशन की आपका एग्जाम्पशन उस टाइम में उस एग्जाम कंडीशन में कैसा गया है। तो आपको सिंपल हैक फॉलो करना है कि आपको चारों पेपर में अपेयर करना है, चारों को इक्वल इंपॉर्टेंस देते हुए अच्छे से अपेयर और प्रिपेयर करना है, और सभी में मिनिमम 40 मार्क्स और एग्रीगेट में 200 प्लस मार्क्स लेके आने हैं, जिससे आप इस ग्रुप को ईजिली क्लियर कर लें। मान लीजिए कोई स्टूडेंट बोथ ग्रुप दे रहा है, बाई चांस ग्रुप वन क्लियर हो गया, लेकिन ग्रुप टू में जो है ऑडिट एफ एम इको में एग्जाम्पशन थी और एग्रीगेट नहीं बन पाया, और ओवरऑल एग्रीगेट भी नहीं बन पाया 400 मार्क्स का, तो अगर इंस्टीट्यूट की एग्जाम्पशन लिस्ट आती है और वो स्टूडेंट के बेनिफिट नहीं होती इस टाइप के हैक के अकॉर्डिंग, तो वो बेनिफिट दे सकती है उस पर्टिकुलर स्टूडेंट को। बाकी ऑब्वियसली होप ये करते हैं कि जो इंस्टीट्यूट एग्जाम्पशन की लिस्ट प्रोवाइड कर रहा है उसमें ऐसा टाइप का बेनिफिट जरूर हो। आप में से कितने लोग स्टूडेंट्स एग्री करते हैं, वीडियो को लाइक करके जरूर बताएगा और कमेंट करके भी जरूर बताएगा। बाकी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा सभी सीए स्टूडेंट्स के साथ, कमेंट करके अपने ओपिनियन बताएगा इस हैक के बारे में। चैनल में अपने तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल ओपन करना ना भूलेगा, क्योंकि यूट्यूब में मात्र चैनल जो आपको CA course regarding general updates provide करवाता रहा पिछले तीन सालों से। Thank you so much for watching the video.